अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to the channel again. आपको पता है कि इस चैनल के अंदर मिलती है इन्फॉर्मेशन आपको जॉब्स के हवाले से। आज हम बात करेंगे कि जनरल जॉब्स जो भी होती हैं, चाहे BPS 5 TO 15 हो या PST JST हो, कोई भी जनरल जॉब्स होती हैं जो वन पेपर MCQs के हवाले से होती हैं, तो उसकी तैयारी कैसे करें और उसमें साइंस का पोर्शन कौन सा आता है वो आज मैं आपको क्लियर करवाऊंगा। देखें, जनरली साइंस जो है वो तीन पोर्शंस में आप डिवाइड कर सकते हो, फिज़िक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी। जो भी साइंस में, जनरल साइंस में आता है वो इन तीन सब्जेक्ट्स में से ही आता है। तो चूँकि मैंने एक केमिस्ट्री, जनरल केमिस्ट्री जो है उसके लिहाज से एक वीडियो बना ली है जिसमें पूरी जनरल केमिस्ट्री जो है मैंने क्लियर करवाई है। अबाउट 100 से ज़्यादा भी, अ, जो है वो टॉपिक्स मैंने क्लियर करवाए हैं। वो सिंपल है बहुत। एटम क्या होता है, मॉलिक्यूल क्या होता है, एलिमेंट क्या होता है, एलिमेंट्स के सिंबल कैसे होते हैं, इस तरह से सारा कुछ मैंने जनरल केमिस्ट्री वाले लेक्चर में मेरे यूट्यूब के चैनल पे CLASSES BY FAYAZ KHATTI, जो कि अभी आप देख रहे हैं। अगर आप न्यू हैं इस चैनल के अंदर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और भी आपको इस तरह से वीडियोस मिलती जाएंगी। Now CLASSES BY FAYAZ KHATTI के अंदर जब आप जाएंगे, सर्च में जाएंगे केमिस्ट्री बाय फयाज खट्टी या जनरल केमिस्ट्री बाय फयाज खट्टी, तो आपको मिल जाएगी उसमें से। तो इसकी दो वीडियोस मिलेंगी। दो वीडियोस में, अ, जो है टॉपिक्स बहुत ज़्यादा थे तो दो वीडियोस में उसको मैंने कवर किया है। एक और बात बता दूं कि उस वीडियो को आप, अ, ऑडियो अज्यूम करें, क्योंकि उसका बोर्ड जो है वो क्लियर नज़र नहीं आ रहा, तो आप उसको ऑडियो अज्यूम करके सिर्फ लिसन करेंगे तभी भी आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। ये टेक्निकल मिस्टेक की वजह से ऐसे हो जाता है। नाउ उसके बाद हम बात करते हैं कि जनरल साइंस में और क्या-क्या आता है। अगर हम जनरल साइंस को हम बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स के अलावा हटके अगर हम बात करें तो कौन से कौन सी चीज़ें अगर हम किसी और चीज़ से, किसी और बुक से कुछ पढ़ना चाहते हैं, सरफेसली कोई बायो में डीप नहीं जाना चाहते, केमिस्ट्री में डीप नहीं जाना चाहते हैं, फिजिक्स में डीप नहीं जाना चाहते, तो कौन से कौन से एरियाज़ को हम क्लियर करेंगे। So that is all about vitamins. Vitamins की स्टडी करेंगे। इसमें विटामिन से सवाल आते हैं, vitamins A, B, C, A B वगैरह जो भी हैं, तो ये, अ, इसमें से जो है बी एंड सी जो है वाटर सॉल्यूबल है, दूसरे आ जाते हैं फैट सॉल्यूबल आ जाते हैं, तो ये डिफरेंसेस आ जाते हैं। उसके अलावा मियरिंग टूल्स, अच्छा विटामिन्स की कमी की वजह से कौन सी जो है डिजीज़ होती है ये भी आपको याद रखनी है। ये सवाल ऐसे आते हैं कि, अ, scurvy is caused by scurvy is caused by what, किसकी, by deficiency of, deficiency of what, ठीक है। तो कौन से विटामिन की डेफिशिएंसी की वजह से स्कर्वी होती है? ऑप्शन होगा आपके पास ए, ऑप्शन होगा सी, ऑप्शन होगा जो डी, ठीक है, विटामिन डी, ऑप्शन होगा के। तो इसमें से जो सी ऑप्शन है, सी ऑप्शन को आपने करना है क्योंकि स्कर्वे जो है विटामिन सी की कमी की वजह से होती है। इस तरह से सवाल आते हैं। अब स्कर्वे है क्या, ये आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ज़्यादा इन्फो लेना चाहते हैं तो स्कर्वे क्या होते हैं, ब्लीडिंग होती है गम्स के अंदर, लेकिन हमें जस्ट करनी है क्या प्रिपरेशन किसी भी जॉब की, तो इतना डीप में नहीं जाना कि क्यों होती है, कैसे डिजीज़ होती है, उसका क्या इलाज है, ये फला वाला नहीं स्टडी करनी। जस्ट आपको जो है स्टडी करनी है उसकी जो है मेन काज क्या है वगैरह जो, ठीक है। उसके बाद दूसरे जो सवालात आ सकते हैं जनरल साइंस के पोर्शन के अंदर, वो आ जाते हैं मेयरिंग टूल्स के। मेयरिंग टूल्स से ऐसे कि जैसे कि for example purity of milk, purity of milk करने को मतलब मिल्क जो है उसकी प्योरिटी को चेक करने के लिए कौन सा डिवाइस यूज़ होता है, उस मेयरिंग टूल को क्या नाम देते हैं, उसको कहते हैं लेक्टोमीटर, उसको कहते हैं लेक्टोमीटर। जैसे हीट को मेयर करने के लिए तो आपको पता होगा थर्मोमीटर इतना मुश्किल नहीं है, ठीक है, थर्मोमीटर। जैसे कि ज़मीन के अंदर जो ज़लज़ले आते हैं, अर्थक्वेक, उसको मेयर करने के लिए क्या यूज़ होता है, वो होता है सीस्मोग्राफ, सीस्मोग्राफ यूज़ होता है। और दूसरा जो है वो रिक्टर स्केल भी यूज़ होता है, रिक्टर स्केल, ठीक है, इस तरह से। Now मेयरिंग टूल्स हो जाते हैं, इससे बहुत सारे सवाल आ सकते हैं। और तीसरा जो है मेन इंपॉर्टेंट है units of physical quantity. Physical quantities जो होती हैं उसके यूनिट्स कौन से हो सकते हैं, ठीक है। यूनिट्स ऑफ फिजिकल क्वांटिटीज ऐसे हो सकते हैं कि जैसे कि फॉर एग्जांपल जो है वर्क का यूनिट क्या है, ठीक है, वर्क का यूनिट है जोल, ठीक है। एनर्जी का यूनिट क्या है, एनर्जी का यूनिट क्या है, वो भी जोल है, ठीक है। ऐसे कि वेलोसिटी का यूनिट क्या है, वेलोसिटी का यूनिट है मीटर पर सेकंड। एक्सेलरेशन का यूनिट क्या है, एक्सेलरेशन का यूनिट है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अच्छा, ये जो मैं तैयारी सिर्फ जॉब्स के हवाले से भी नहीं, आप जो है अगर यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध की प्रिपरेशन कर रहे हैं, कोई भी जनरल यूनिवर्सिटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उसके लिए भी ये फ़ायदेमंद है। आई बस सब में। तो ये एक तो हो गया हमारा विटामिन्स, दूसरा मेयरिंग टूल्स, ये कुछ लिखे हैं, इसके अलावा और भी है, मैं लिखता हूँ कि कौन सी कौन सी चीज़ आ, आ जाती हैं। यूनिट्स ऑफ फिजिकल क्वांटिटीज़ हो गया, उसके बाद है कन्वर्जन। कन्वर्जन यूनिट्स में एक यूनिट से कैसे दूसरे यूनिट में कन्वर्ट किया जाता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपको जो है कोई चीज़ वेलोसिटी है वो मिली हुई है आ, मीटर पर सेकंड के अंदर, ठीक है, 40 मीटर पर सेकंड के अंदर। इसको आपको आपने कन्वर्ट करना है किलोमीटर पर आवर के अंदर, तो ये कैसे करेंगे? तो ये कन्वर्जन्स के रूल्स भी सीखने पड़ेंगे आपको। तो किलोमीटर 40 को आप 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड बाय 3600 थाउजेंड, ठीक है, सो सॉरी थ्री थर्टी सिक्स हंड्रेड, ठीक है, क्योंकि वन आवर के अंदर 60 मिनट्स होते हैं, वन आवर के अंदर 60 मिनट्स, 60 मिनट्स के अंदर 60 सेकंड्स होते हैं, six into six thirty six और डबल ज़ीरो, थर्टी सिक्स हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो हमें मिल जाएगा किलोमीटर पर आवर। ये सिंपल सा मैंने जो है आपको एक दिया है एग्जाम्पल, ठीक है। इस तरह से और भी होंगे। तो ये कन्वर्जन्स आपको याद करनी होंगी, कन्वर्जन के रूल याद करने पड़ेंगे, ठीक है, तो ये भी आ सकते हैं। उसके बाद डेफिशिएंसी डिजीज, डेफिशिएंसी डिजीज एक तो हो गई विटामिन्स वाली, इसके अलावा कुछ मिनरल्स वाली जैसे कि आयोडीन, आयोडीन की कमी की वजह से क्या होता है, गोइतर, गले के अंदर सूजन हो जाती है। So goitre is caused by the deficiency of the iodine. इस तरह से हेमोग्लोबिन की कमी की वजह से होता है, बहुत सारी ऐसी डिजीज है वो भी आपको पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। इसके अलावा सिंबल्स, जो एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है, केमिस्ट्री में एलिमेंट्स होते हैं उसके सिंबल्स जो हैं वो भी याद करने होते हैं। जैसे कि कुछ आपको ऐसे दिखते हैं कि भाई जो एलिमेंट है वैसा ही उसका जो है सिंबल होगा, ठीक है। जैसे कि आपको लगता है कि गोल्ड, गोल्ड का क्या होना चाहिए, जी, बट ऐसे नहीं होगा। गोल्ड का है ओराम, ओराम से निकला है लेटिन वर्ड ए यू, ठीक है। इस तरह से आपको कैल्शियम, कैल्शियम का याद करना होगा, कैल्शियम का है सी ए, ठीक है। इस तरह से जो सोडियम, सोडियम का जो है वो सिंबल कौन सा है, एन ए। लगता है ऐसे आपको कि एस होना चाहिए, ऐसे नहीं होता, ठीक है। पोटेशियम फिर कर लें, पोटेशियम, पोटेशियम का सिंबल कौन सा होगा, के, ठीक है। इस तरह से जो है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का सिंबल कौन सा होगा, एन, ठीक है। इस तरह से ये सिंबल्स याद करने पड़ेंगे और इसके अलावा इनके केमिकल फार्मूलाज याद करने पड़ेंगे। क्या याद करने पड़ेंगे, केमिकल फार्मूलाज। ये भी चीज़ ऐड कर लें, केमिकल फार्मूलाज, जैसे कि सोडियम क्लोराइड NaCl, ठीक है, sodium hydroxide NaOH, hydrochloric acid का क्या है HCl, water का क्या है H2O, ठीक है, कॉमन साल्ट का क्या है वो सोडियम क्लोराइड है। इस तरह से ये आपको सैम्पल्स भी और केमिकल इक्वेशंस भी याद करनी पड़ेगी, जस्ट सिंपल सिंपल, ठीक है। सरफेसली अगर सिंपल सी टेस्ट आती हैं तो, अगर थोड़ी सी डीप आती हैं तो केमिस्ट्री से रिलेटेड थोड़ी टिपिकल आ सकता है, केमिकल में आ सकता है कि केमिकल चेंज क्या होता है, ठीक है, और फिजिकल चेंज क्या होता है, फिजिकल चेंज, ठीक है, और केमिकल के अंदर आइसोटोप क्या है, केमिस्ट्री के अंदर आइसोटोप के बारे में पूछा जा, जा सकता है, ठीक है। ये तो जनरल चीज़ें, मतलब ये एरियाज़ नहीं है, ये टॉपिक्स हैं, टॉपिक्स बहुत सारे आ सकते हैं। अगर डीप केमिस्ट्री है तो आपको डीप थोड़ी केमिस्ट्री भी पढ़नी है, लेकिन सरफेसली अगर कुछ कुछ भी नहीं पढ़ पा रहे, मतलब आपका टाइम बहुत कम है, तो इन चीज़ों को ज़रूर आप याद कर लें। इन चीज़ों को जब आप याद करेंगे तो आ, मतलब आपकी सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट टेस्ट हो जाएगी। सो, आज का मेरा वीडियो था ये इन्फॉर्मेशन आपको देने के लिए। आपको पहले भी बताया मैंने <clears throat> मैं हर वक्त आप कोशिश करता हूँ कि आप लोगों को सपोर्ट करूँ, क्योंकि आप लोग भी सपोर्ट करते हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हो, दोस्तों को भी बताते हो, क्योंकि यहाँ पे कंटेंट आपको नॉलेज वाला मिलता है, ठीक है, तो आपकी ग्रोथ के लिए मिलता है, तो इसीलिए मैं वीडियो जो भी टाइम मिलता है तो बनाता हूँ। एक्चुअली मुझे टाइम बहुत कम मिलता है, टाइम जैसे मिलेगा तो मैं आपको और भी वीडियोस बना। अच्छा, इसी चैनल के अंदर आपको और बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी। <clears throat> जनरल इंग्लिश जो है, जनरल इंग्लिश जो है सेंटेंस कैसे बनाना है, टेंसेस कौन से हैं, ये सारे ये चीज़ें भी मिल जाएंगी। तो बहुत सारी कुछ इसके अंदर मिल जाएगा। प्लेलिस्ट भी बनी हुई है, मोटिवेशनल स्पीचेस भी हैं इसके अंदर, और इसके अलावा जो प्रेजेंटेशन स्किल्स कैसे प्रेजेंट करना है आपको, अगर किसी भी टीचर हैं, अगर आप टीचिंग की जॉब करने जाना है प्राइवेट के अंदर, तो आपके अंदर कौन सी स्किल्स होनी चाहिए वगैरह। अगर आप और भी इसमें कन्फ्यूजन है <clears throat> तो आप मुझे कम, कमेंट्स में पूछ सकते हैं कि कैसे डेमो देना चाहिए, कैसे इंटरव्यू देना चाहिए वगैरह, ये सारी चीज़ें भी मैं बता सकता हूँ। So this was all about today's lecture. I think आपको समझ में आ गया होगा। अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और अपने ग्रुप्स में शेयर करें, आपस में ग्रुप्स बनाएं और स्टडी क्या करें। बराए मेहरबानी जॉब्स जो हैं उसको सिक्योर कर लें, फिर आप रिलैक्स से पूरी ज़िंदगी गुजारें। बहुत बहुत शुक्रिया।